कैसे हैं आप? मैं Nirdosh Kaushik वैकल्पिक चिकित्सा में आज आपके साथ चर्चा करूँगी गैस और एसिडिटी के ऊपर। मित्रों, ये कोई रोग नहीं है, बस हमारे खान पान की अव्यवस्था से, हमारी दिनचर्या की अव्यवस्था से हमें घेर लेते हैं और ये बहुत ही भयानक रोग बन जाते हैं। गैस के अटैक आम दिन सुनते हैं, कभी दिल पर हो रहा है, कभी दिमाग पर हो रहा है, नसों में तनाव, खिंचाव, और जब ये तेज़ाब का रूप ले लेती है, जब एसिड खट्टी डकारें तेज़ाब का रूप ले लेती है, कब्ज बन जाती है, तब हमें बहुत ही पीड़ा होती है। उस समय इसका एक अंदर धुआँ सा उठता है, जिससे घबराहट, बेचैनी, चिड़चिड़ापन बहुत ही हमें परेशान करता है। और बस ऐसे दिल करता है कि अभी बस सारे वस्त्रों को उतारें, अंदर कुछ फंस रहा है इसको चीर कर निकाल दें। <clears throat> बड़ा ही पीड़ादायक अनुभव होता है ये। तो ये है सलाद। आप कहेंगे तो आम बात है, सभी खाते हैं। हाँ, खाते सभी हैं, भोजन के साथ खाते हैं, भोजन में स्वाद बढ़ाता है, नमक डालते हैं, नींबू डालते हैं। लेकिन इस सलाद को कैसे खाना है ये मैं बताऊंगी और आप देखेंगे कि इससे तुरंत ही लाभ मिलता है। एसिड हमारा नीचे उतरता जाता है गले से और पाचन शक्ति को भी बढ़ाता है। और जो एसिड का हमारा पीलापन है, जो हमारा पित्त का बढ़ना है, पित्त जब चटकता है, वो सब हमारा यूरिन में और कुछ पसीने में, कुछ आँखों के जरिए हल्के हल्के से पानी के रूप में कैसे निकल जाता है। जितनों ने भी अभी इसको अपनाया है सभी कहते हैं कि हाँ, बहुत लाभदायक है। तो ये तरीका सुनिए। हम प्रातःकाल जब फ्रेश हो जाते हैं, नित्य कर्म से निवृत्त होते हैं, ब्रश करते हैं, तो उठकर सबसे पहला हमारा काम सलाद को <clears throat> छीलें। यह है हमारा खीरा, ये मूली, गाजर, अमरूद, शलगम, बड़ा ही लाभदायक है, खाने में भी अच्छा लगता है। आजकल तो इसे मीठा बनाकर भी खाते हैं, प्याज के साथ भी, मटर डालकर भी। तो वो सब्जी एक अलग चीज़ है, कच्चा खाएं इसको। यह चुकंदर खून भी बढ़ाता है, थोड़ा सा खाने में खारा है, लेकिन एक औषधि समझकर आप अवश्य खाएं। अमरूद, टमाटर, इसको तो खाली पेट यदि खाते हैं तो पेट के कीड़े भी चले जाते हैं और खून तो बढ़ाता ही है। पपीता तो ये तो जग जाहिर है कि ये पेट को साफ करता है। अब मित्रों, हमने करना क्या है खाना, सुबह उठें, इसको छीलें और एक प्लेट, इस तरह की एक प्लेट उसको काट कर छील कर भर लें। एक खीरा, एक मूली, एक गाजर, और यदि शुरू शुरू में आप नहीं खा सकते तो थोड़ा सा आधा कर लें इसको, आधा अमरूद। और सर्दियों के दिन है, एक चुकंदर का छोटा सा टुकड़ा, और ये सलगम जितनी खा सके आप, कम से कम आधी तो लें इसको। मतलब अब सर्दियां चल रही हैं तो हम गर्म पानी में डाल लेंगे पहले। गर्म पानी में डालने के बाद अच्छी तरह से इसको थोड़ा सा गर्म होएगा तो उसके बाद इसको लेंगे, छीलेंगे, छिलके उतारेंगे और प्लेट में प्लेट भर काट लेंगे। और फिर धीरे धीरे सात बजे से आठ बजे तक खा लेना चाहिए और इससे पहले खा सके तो और ही अच्छा रहेगा। धीरे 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 भोजन की आयुर्वेदिक प्रक्रिया के अनुसार के भोजन को पियो और पानी को खाओ। तो उस तरह से पीना मतलब बहुत चबा चबा कर, चबा चबा कर इसे खाएँ। पहले दिन तो थोड़ा सा आपको लगेगा कि अंदर नहीं जा रहा और हो सकता है कोई डकार आए तो उसके साथ थोड़ा एक दो टुकड़ा बाहर भी आ जाए, लेकिन डरने की, घबराने की बात नहीं है। दो दिन में ये पूर्ण जगह बना लेगा और तीसरे दिन तो आप कहेंगे, वाह, आनंद आ गया। अच्छी तरह से आप फ्रेश होंगे, कॉन्स्टिपेशन बिल्कुल दूर होगी आपकी खट्टी खट्टी डकारें आना बंद हो जाएँगी, यूरिन के थ्रू आपका जो एसिड है वो निकलना शुरू हो जाएगा, राहत मिलेगी, मन मस्तिष्क एकदम शांत रहेगा, गैस बनना बंद हो जाएगी और सात दिन में तो वाह क्या बात है। और नित्य प्रति इस तरह से आप नियम बना लें। बाकी सारे दिन कितना भी खाएँ कोई आपत्ति नहीं, लेकिन सुबह इस तरीके से खाकर देखें निश्चित रूप से लाभ होगा और झटपट आराम होगा आपको गैस और एसिडिटी में। तो आज बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे किसी नए आयाम के साथ। आप मुझे लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।